केवीएस यानी कि केंद्रीय विद्यालय संगठन में प्राइमरी यानी कि पीआरटी, टीजीटी यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, पीजीटी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए अलग अलग कुल कितने पद रिक्त हैं। एक आरटीआई यानी कि राइट टू इन्फॉर्मेशन सूचना के अधिकार के तहत इसके संबंध में सूचना मांगी गई थी, जिसका जवाब आ चुका है। चूँकि केंद्रीय विद्यालय संगठन में नौकरी अपने आप में एक सम्मान की बात होती है, इस वजह से आपको ये वीडियो अंत तक देखना जरूरी है कि अगर वर्ष 2022 में वैकेंसीज आती हैं तो कितने पदों पर यह भर्ती हो सकती है। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा इस वीडियो के साथ बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। केवीएस के द्वारा जो आरटीआई का जवाब दिया गया है उसका पत्र देख पा रहे होंगे, 30 अगस्त 2022 को यह पत्र लिखा गया था। इसमें पहला प्रश्न ये पूछा गया था how many vacant post in Kendriya Vidyalaya Sangathan in primary teachers, और दूसरा प्रश्न पूछा गया था how many vacant post in Kendriya Vidyalaya Sangathan PGT और टीजीटी, यानी कि प्राइमरी टीजीटी पीजीटी में अलग अलग कितनी वैकेंसीज है इसके बारे में सूचना मांगी गई थी। तो इनके द्वारा जवाब ये दिया गया है कि 1 जुलाई 2022 के अनुसार पीआरटी में यानी प्राइमरी में 4545 पद खाली हैं, पीजीटी में यानी ग्यारहवीं और बारहवीं के टीचर के लिए दो हज़ार एक सौ सैंतालीस पद खाली हैं। वहीं टीजीटी की बात करें ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की, तो इसमें कुल खाली पदों की संख्या चार हज़ार दो सौ अड़सठ है। यानी कि अगर देखा जाए कि इन इतने पदों पर भी अगर वैकेंसीज आती आ जाती हैं तो दस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज हैं अभी केवल केवीएस में। तो उम्मीद रखिए और आप अपनी तैयारी करते रहिए, केवीएस की वैकेंसीज कभी भी जारी हो सकती हैं और हो सकता है कि वर्ष के अंत तक आपको केवीएस में बड़ी वैकेंसीज देखने को मिल सकती है दस हज़ार से ज़्यादा पदों के संदर्भ में। तो इसके संदर्भ में आप अभी से प्रिपरेशन तैयार रखेंगे तभी आप मेंटली प्रिपेयर हो पाएंगे, अन्यथा की कंडीशन में आप यूपी की सुपर टेट की परीक्षा की तरह मत सोचिएगा कि केवीएस का पेपर भी उस हिसाब से आएगा, उसका लेवल काफ़ी अच्छा रहता है। क्योंकि ये सेंट्रल लेवल की जॉब है तो आपको उसी अनुसार अपने आप को प्रिपेयर करना होगा। तो अगर आप सीरियस हैं तो अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए केवीएस में भर्ती को लेकर के। उम्मीद करता हूं आपको ये अपडेट पसंद आई होगी। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।